जैसे आप देखेंगे पीछे की साइड में सिंपली रादा कृष्णा की प्रतीमा हैं जो बिना पेंटेड हैं यानि की विदाउट पेंटेड मूर्तियां हैं इधर आप देखेंगे साड़े तीन फिट साइज में रादा कृष्णा की प्रतीमा बनाई गई है यहां मादुर्गा की प्रतीमा साड़े तीन फिट में, तीन फिट साइज में मादुर्गा की प्रतीमा, साड़े तीन फिट साइज में मादुर्गा की प्रतीमा, पीछे की साइज में मादुर्गा की प्रतीमा साड़े तीन फिट साइज में है, उंगन वगेरा में भी गॉल आपको आज हम दिखाने वाले हैं कि बहुत शारी दुर्गामा की प्रतिमा है जो नवरात्री के लिए हमने इस्पेशली तयार की हैं आप देख सकते हैं बहुत शारी दुर्गामा की मूर्तियों के बारे में आज हम आपको जानकरी देंगे डेड़ फिट साइज से लेकर के चार फिट साइज तक की मादुर्गा की प्रतीमा ओल्रेडी कम्पलीटिड है हमारे पास में आप किसी भी टाइम हमसे संपर करके मादुर्गा की प्रतीमा है किसी भी देवी देवता की प्रतीमा यहां से ले सकते हैं मार्वल मूर्तियार्ट से तो आईए हम आपको दिखाते हैं मादुर्गा की प्रतीमा है किस प्रकार से हमारे वरकर्स लोग मादुर्गा की प्रतीमा को कम्पलीट करते हैं आप देख सकते हैं यहां पे भी कितनी शुन्दर शुन्दर मादुर्गा की प्रतीमा है पैंट्रों के द्वारा इस्पेशली तयार की जा रही है मादھरुगा की प्रतिमा हैं जो ये 30-inch size में available है मादhr़ुगा की पृतिमा मादھरुगा को हमने नत्नी पहन है, आखों का आप देख सकते हैं सैडिंग वाला काम आप चाहते हैं तो आप यहां में cut gold का काम भी करा सकते हैं और full painting के साथ में भी आप पूरी प्रतीमा ले सकते हैं जैसे कि customer की demand के अनुशार हम मूर्ती पे paint करते हैं यह white sun marmar marble में बनाई गई है मादूरगा की प्रतीमा एक ही पत्थर में बनाई गई आपको jointed marble में नहीं बनाई और भी आपको हम दिखाते हैं मादूरगा की प्रतीमा जैसे कि आप यहां देख सकते हैं एक और मादूरगा की प्रतीमा है जो सवा तीन फिट साइज में बनाई गई है यह धाई फिट साइज में मादुरगा की प्रतिमा बनाई है इधर भी आप देख सकते हैं एक और मादुरगा की प्रतिमा है जो तीन फिट साइज में बनाई गई है बहुत ही सुन्दर कलर के साथ में हमने पूरी पृतिमा को कंप्लीट किया है आप देखेंगे कि यहां पे आपको लाल-लाल सा शेडिंग कलर दिख रहा है जो किरन चकर बोल दें इसको इसमें गोल्ड का काम किया है और मुकुट में भी गोल्ड का काम किया है आप यहां देख में यहां पर देख सकते हैं प्रभु श्री राम जी की प्रतिमा है उनके पीछे गनपती जी है और यह जो दुर्गा मा की प्रतिमा आप देख रहे हैं इनका पैंटिंग का काम चल रहा है अभी तो यहां पर आपको हर साइज में मूर्तियां अवेलेबल हो जाएंगी किसी भ साइज में बनाई गई है हम आपको इसका पैमाइस भी लगा करके दिखा देते हैं आप देखेंगी कि आप नजदीक से हमारी वीवर्स को दिखाईए कि इसका साइज कितना है पांच फिट साइज में यह मादुर्गा की प्रतिमा कंप्लीट की गई कालिमा की और इनका जो और यह एक ही पत्थर में बनाए गई है संकर भगवान भी माकाली की प्रतिमा जोंटेड मार्वल नहीं है आप भी इसी प्रकार के नेचूरल क्वालिटी के साथ में माकाली की प्रतिमा को त्यार किया है आप भी अपने घर या मंदिर के लिए ऐसी प्रतिमा ले सकते हैं हम जो दो तीन तीन फिट के साइज में रखी हैं यहां पर पूरा का पूरा जो गोडाउन है वो रफ पृतिमाओं का है देखे आपको हम दिखाते हैं यहां यह जो जितनी भी पृतिमा यह सारी रफ मार्बल से अभी बनी हुई है वाइट संग मर्मर मार्बल में आप कोई भी यहां से कंप्लीट करा सकते हैं मंचा हा अपना पैंटिंग सोरूप करा सकते हैं कोई भी पैंट कलर करा सकते हैं इनका लाइफ टाइम का गारंटी है पूरे मार्बल का और जो मीनाकारी का काम हुआ है अभी चेहरे का काम कंप्लीट नहीं है जैसे कि आप यहां देख सकते ह स्ञ माराज जी की प्रतिमाएं रखी हुई है काली मा की प्रतिमा रखी हुए और यह एक नेचूरल क्वालिटी में ब्लेक शंग मरमर में क्रिश्कना भगवान का प्रतिमा बनाया है अब इनका चहरे का काम कंपलीट नहीं हुआ है बाकि आप यहाँ पे मादुर्गा की पृतिमगी साइज में दोनों पृतिमा में पूरी कमपलीट वृट संग मर्मर में बनाई है ये दो पत्थर में नहीं है आपको एशा लगे कि यël दो पत्थर में बनती है। आप order करके customize भी करा सकते हो इन मूर्तियों को जैसे कि सेर आप यहाँ पर भी देख सकते हैं मा सरस्वती की प्रतीमा हैं जैसे यह गनपती जी हैं सरस्वतीमा हैं राधा कृष्णा हैं गनेश जी हैं तो आपको बहुत सारी प्रतीमा यहाँ एक साथ हमारे पास में देखने को उसके बाद में आपको कोई भी फोटो सेलेक्टेड या कोई आपके पास में पृतिमा है तो आप वह वाटसब कर सकते हैं और अपने मन्चाहे पृतिमा बनवा सकते हैं धन्यवाद साथियों